नमस्कार, आप देख रहे हैं PG News, मैं प्रवीण आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अभी हम लोग अभी हम लोग संत कबीर नगर में हैं और संत कबीर नगर का जो मामला है वो कहीं न कहीं अब और उलझता हुआ नजर आ रहा है। अगर ऐसे में हम बात करें तो हमारे साथ अर्जुन की सास माता जी हैं, अर्थात हम बात करें कि अर्जुन की पत्नी की ये माता जी हैं और ये अर्जुन की सास माता हैं। साहब, अगर आपको बता दें कि बच्चे भगवान का रूप होते हैं, जिस बच्चे को माँ ने गोद में ली है, क्लिप वायरल होता है जिस ऑडियो क्लिप में इस छोटी सी बच्ची को गाली देता है और उस गाली को सुनने के बाद पूरे परिवार में सब लोग कहीं न कहीं बौखलाए हुए हैं और तमाम प्रकार की चीज़ें और बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। आपको बता दें कि वही visnuraj जब Malti Chauhan की शादी ले जाकर 12 बजे रात में अर्जुन की अर्जुन से करवाता है, फिर शादी करवाने के बाद अर्जुन के ससुराल आता है और कहता है कि हम अपना काम कर दिए हैं, आप लोग अर्जुन के ऊपर केस करिए। क्या कुछ सच्चाई है? हम अर्जुन के ससुराल हैं, जानने की कोशिश करेंगे। माता जी, सबसे पहले क्या नाम हो आपका?
हमार नाम बाबू मंजू देवी नाम है।
मंजू देवी नाम बा।
हम्म।
अच्छा, ये बतावा, जौन बतिया हम कहनी है कि अ, अ, विष्णुआ रात में शादी करा के 12 बजे रात में अर्जुन से मालती के शादी करा के यहाँ आपके यहाँ आयल रहल और कहत रहल कि चला केस करा।
नहीं। यहाँ नहीं आइल लेके।
हाँ, हाँ।
नहीं। शादी करा के वहीं से का जानी कहाँ कई देहलस दोनों आदमी के।
दोनों आदमी के कई देहलस, लेकिन अ, विष्णुआ यहाँ आयल रहल कि ना आयल रहल?
अपने आइल नहीं रहल है।
हाँ, तो कैसे कहवावत रहल कि चला केस करा?
कैसे कहवाई केस करे खरती के केस करे खरती ना, केस ये समय होई जब से बच्ची के गाली देहले बा।
हाँ। हाँ। हाँ।
हम ओ समय शादी वाला तो शादी वाला मैटर कैले रहल है, लेकिन सब का समझौता कुल करत रहना, कहना कि हमन के समझौता कैले में ओके, लेकिन गलिया बीचवा में काहे देहलस हमरे बच्चिया के?
हाँ। हाँ, हाँ। हाँ।
हाँ, गाली क्यों दिया है?
बच्चे भगवान का रूप होते हैं। एक छोटी सी बच्ची को विष्णु गाली देता है और उसका ऑडियो क्लिप जो है अब वो वायरल हो गया है। अच्छा, ये बताइए माता जी कि अ, ये जो शादी का प्रकरण हुआ, इससे समाज में क्या प्रभाव पड़ रहा है और आपके परिवार में इसका क्या माहौल?
बहुत गंदा माहौल है।
हाँ।
हाँ, गंदा माहौल सभी सुनते हैं, जानते हैं, गांव जवार जितना आदमी जानते हैं सब कहते हैं ये क्या हो गया, वो शादी कैसे कर लिया, उससे क्या हो गया था, शादी कर लिया, पता नहीं उसको क्या खिला दिया विष्णु, क्या कर दिया, उसके दिमाग में क्या हो गया कि वो जैसे पगला गया था, उसको कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं शादी करने जाऊं, कहाँ जाऊं, क्या करूं।
हम्म। हम्म।
अगर उसी समय मर गया होता तो हम अपने लड़की को, अपनी नतनी को कहाँ लेकर जाते, किसके पास जाते हैं, किसके पास जाते?
बिल्कुल सही बात। हम्म, सही बात है। अच्छा, अच्छा माता जी, इसमें आपको क्या लगता है, इसमें सबसे ज्यादा दोषी अर्जुन है या मालती है?
मालती विष्णु दोनों हैं।
हाँ।
हाँ, तीनों तीनों ही थे, तीनों ही थे जब शादी करा रहे थे, तीनों आदमी थे ना।
हम्म। हाँ, मुस्कुराते हुए।
उसके बाद कोई नहीं था।
हम्म, हम्म।
उसके बाद न पंडित थे, न, बारह बजे रात को कोई शादी कराता है?
नहीं।
दिन को तुम्हारा हैसियत था, चार आदमी के सामने चलो कराओ शादी।
हम्म हम्म
तुम इतना धींगरा हो, रात को कराते हो शादी, रात को कोई मानता है?
हम्म हाँ। हम्म
धींगरा होते नहीं, सामने रहते, दिन को शादी कराते।
हम्म हम्म
अगर मच्चे बच्चे का, मर्द का बच्चा होता तब।
हम्म
लेकिन तुम तो इतना गिरा हुआ इंसान हो कि तुम्हारे चेहरे पर कोई देखेगा तब भी कहेगा कि साला ये रात को शादी किया।
हम्म हाँ।
सभी गाली देंगे विष्णुआ को कि रात को अपना अपनी बीबी किसी को दो दे रहे हो, कोई देता है दान में?
इसको विष्णुआ को। हाँ हाँ। हाँ। कभी नहीं देता है बिल्कुल।
हैं?
अच्छा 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 माता जी ये बताइए, आपकी भी उम्र काफ़ी लगभग होगी, पचास साल प्लस आपकी भी उम्र होगी।
हम शादी कर लिए, हाँ हो गए
अच्छा, इतनी बड़ी घटना कोई अपने पत्नी का हाथ हंसते हुए किसी दूसरे के हाथ में पकड़ा दे, ये कहाँ तक सही है?
हंसते हुए, ये कहाँ तक सही है?
आप बताइए।
अब यही बताइए कि अगर अर्जुन किसी के साथ हमारी लड़की को हाथ दे देते, हम लोग लगते अच्छे, हम लोग भी अच्छे नहीं लगते।
हाँ। हाँ। हाँ।
उसको भी सोचना चाहिए कि हम हम उसको उसको हाथ उसके हाथ में मत दें और शादी मत कराए।
हाँ। हम्म। हम्म।
जी वीडियो बन रहा है तो पैसे के लिए क्या करे, किसी का अस्तित्व इज्जत बेच दे।
इज्जत बेचत रहा। हाँ।
हाँ, उस पर भी कहता है तुम अब कैसे समझौता कर लिया। वो तो कह रहा था, बोल रहा था हम नहीं तुमको रखेंगे, तुम चार दिन किसी के साथ गुलछर्रा उड़ा ली, रह रही है, कर रही हो, और कैसे अब रख रहा है?
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
उसके मुंह में कालिख नहीं रह, लग रही है, हैं?
लग तो गई, लग तो गई माता जी। अच्छा ये बताइए कि वही अर्जुन जो है वो कह रहा था कि अर्जुन नहीं, वही विष्णु राज ये बोल रहा था कि हमारे घर अर्जुन आके गाड़ी साफ करता था, गाड़ी साफ करते करते हमारी बीवी को साफ कर दिया, मतलब हमारी बीवी को पटा ले गया और कहा मैं अपने बीवी को अब अपने जी अपने घर कभी नहीं रखूंगा।
हम्म हम्म
लेकिन वही अब कोर्ट में समझौता करके वो सब जो वीडियो बनवाता है, इसका मतलब क्या है माता जी?
गाड़ी साफ करत रहने, दो दो जगह ही फंसे हुए थे, अभी जेल की चक्की कहिए पीसे होते, लेकिन हमारे दामाद ऐसा था कि वही बचा लिए।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
हाँ, बचा कर इस रास्ते पर ले आए, उसी को घसीट रहा है जेल में, उसी को घसीट रहा है।
हम्म। आपका दमदवा भी तो बोल रहा था कि हम मालती के बगैर नहीं जी पाएंगे, उसका भी बयान मीडिया में चला है।
हाँ तो चला है।
वो ये बोला है कि हमारी एक घर वाली एक बाहर वाली, हमारे पास दो तल्ले का मकान है, ऊपर हमारी एक, एक, एक पहली वाली रहेगी, नीचे दूसरी वाली रहेगी।
हाँ। नहीं तो ये नहीं होगा, वो नहीं रहेगी, ये कहीं रहेगी।
हाँ। हाँ।
मेरी लड़की पहले मेरी लड़की का शादी हुआ, को, कोर्ट में भी यही होगा कि पहले मेरी लड़की का शादी हुआ, उसके बाद उसका शादी हुआ है।
हाँ, आपकी बेटी रहेगी। हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
शादी हुआ नहीं है अबीर से उसको मानेंगे नहीं, उसको कोई मानेगा?
हम्म।
रात को शादी होता है, चार आदमी के साथ शादी होता है, समाज पूरा बैठता है तब शादी होता है।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। अर्जुन का एक बयान और वायरल हो रहा है। अर्जुन कह रहा है कि मेरी पत्नी मुझको छोड़कर चली गई है और कह रही है कि अब हम तुम्हारे पास नहीं रहेंगे। तो आपकी जो बेटी है क्या सही में अब अर्जुन के साथ नहीं रहेंगी?
अब तो एक वाला मामला आगे देखा जाएगा क्या होगा, लेकिन छोड़ के नहीं अभी गई है।
हम्म। हाँ।
हाँ, नहीं।
हाँ, आपकी बेटी क्या कहती है, मतलब आपके यहाँ आई हैं अभी तो दवा लेने गई हैं, लेकिन क्या कुछ राय देती हैं कि अब अर्जुन के साथ रहेंगी या नहीं रहेंगी?
नहीं, वो, वो कुछ नहीं कह रही है।
हाँ? हाँ, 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 वो कुछ नहीं कह रहे हैं।
नहीं, अभी कुछ नहीं।
अच्छा, अर्जुन की आ, मालती और विष्णु की सजा आप किस प्रकार चाहती हैं?
सजा किस प्रकार चाहते हैं, उसको जेल में सजा होगा।
हम्म, हम्म,
हाँ, हम लोग कहेंगे, हम लोग जाएंगे।
हाँ, हम्म, कार्रवाई के
हाँ, हम लोग दरखास्त करेंगे, कार्रवाई करेंगे, तब का छोड़ेंगे का।
हम्म, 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 हम्म। माता जी, अर्जुन के बारे में जब आप अर्जुन से अपने लड़की की शादी कर रही थी तो क्या कुछ पता की थी कि ये लड़का कैसा है गांव में या उसका बिहेव कैसा था? जब वो आपके घर पे आते थे, 2016 में शादी हुई थी, तो कहीं न कहीं 7 साल ये शादी पुरानी थी, तो ये सब कैसे मतलब अर्जुन, अर्जुन बीच में खेला गड़बड़ कर दिए?
अरे अब कैसे गड़बड़ कर देना तो भगवान जानिए।
हाँ, हम्म, हम्म, हम्म,
हम्म, अरे शादी सब जान के करला।
हम्म,
अब हो बा आप लोग आइल बाटी ते आप लोगन के जान अंदरवा केहू जानता का भरल बा, केहू जानत नाई बा।
हम्म, हाँ, हाँ,
लेकिन नाई हाथ पकड़ा देहलस तो ओके समाज में हाथ पकड़ौलस तो ओके देखे सुने करती, खियावे जियावे करती।
हम्म, हम्म,
ई नाई कि ना खियावा जियावा जहाँ मर्जी तू अपने मन के घूमा तो के केहू बोल न पावे, तो के रोक न पावे, केहू कुछ कह न पावे।
हम्म, हम्म,
अभी बतावल जाई कुलकार के उत्थी करला, रोकला ना, अपने लइकन के डांटला नाई, डांटेला अपने लइकन के डांटेला, जब तक गार्जियन रहल न डांटेला।
डांटेला। हम्म, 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 हम्म।
हाँ,
अच्छा माता जी, एक सवाल है और वो आखिरी सवाल है, लास्ट सवाल ये हम आपसे कर रहे हैं कि जैसे अब कोई अपने घर पर जिस प्रकार का ये लोग काम कर दिए हैं, जो नई नई शादियां होती हैं, आजकल बहुत सारे लोग YouTube पर काम कर रहे हैं, वीडियो बना रहे हैं, अब समाज में इसका क्या प्रभाव पड़ रहा है और कोई अपने लड़के लड़कियों को, बेटियों को वीडियो बनाने देगा या नहीं देगा?
बहुत गंदा प्रभाव पड़ता नहीं, कोई नहीं वीडियो बनाने देगा, नहीं, ये सब घिनौना कार हो गया, तब का
हम्म, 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 पूरा घिनौना हो गया।
पूरा घिनौना हो गया, कोई किसी को चढ़ने नहीं देगा।
हम्म, हम्म, हाँ, हम्म।
हम्म,
तो माता जी, अभी विष्णु और मालती का समझौता हो गया है, मालती अब विष्णु के पास आ रही है और इनको अपने प्यार में फंसाई थी अर्जुन को, कहीं न कहीं अर्जुन को पूरी तरह बर्बाद कर दी है।
अरे
अब क्या कहना चाहेंगे मालती के बारे में? मालती के बारे में क्या कहना चाहेंगे? मालती को कैसी सजा होना चाहिए?
मालती को सजा होगा ने,
हाँ, अच्छा, मालती के ऊपर केस वेस करेंगी आप लोग?
तब क्या बैठे रहेंगे।
हाँ, हाँ, हाँ। तो आपको बता दें कि ये अर्जुन की सास माता अर्थात अर्जुन की पत्नी की ये माता जी हैं और अभी हम लोग अर्जुन के ससुराल में हैं। साहब, इनके माता जी से बातचीत चल रही थी, पूरे परिवार में कहीं न कहीं आक्रोश है, लोग कहीं न कहीं इससे बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हैं इस मामले को लेकर। जिस प्रकार से visnuraj ने अपने पत्नी की शादी अर्जुन के साथ करा देता है और 10 दिन ये मामला वीडियो टू वीडियो खेलता है। फिर क्या करता है कि उसी पत्नी के साथ कोर्ट में जाकर समझौता करके पहले बेटे को लाता है और अब दो दिन बाद पत्नी को ले आएगा। फिलहाल इसमें बुरे फंस गए हैं अर्जुन अर्जुन जी अर्जुन जी जो माता जी के दामाद हैं। अगर एक कहावत कहा जाए गांव में कि धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का, तो कहीं न कहीं अब जो है उनकी जो हालत है वो धोबी से भी बदतर हो गई है। फिलहाल इस वीडियो पर आप क्या सोचते हैं, कमेंट राय में अपनी राय जरूर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं फिर से एक नेक्स्ट वीडियो में और एक नई खबर के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।